हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल Rekha's Beauty World में। दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप अपने हाथों की tanning को किस तरह से घर पर ही रिमूव कर सकते हैं और वो भी बहुत आसान तरीके से। बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट्स की नीड नहीं होगी आपको इसमें, बस थोड़ी सी चीज़ों से आप अपने हाथों की tanning को पूरी तरह से रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों, इस प्रोसेस का आपको अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिलता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो और मैं बताती हूँ आपको किस तरह से आप अपने tanning को रिमूव कर सकते हैं। दोस्तों, tanning रिमूवल के इस प्रोसेस को हम लैदर ब्लीच कहते हैं। लैदर ब्लीच करने के लिए हमें क्या-क्या सामान चाहिए हम वो देख लेते हैं। तो सबसे पहले हमें एक सोप चाहिए। सोप साबुन जो है हमारा ग्लिसरीन बेस होना चाहिए, तो आप डव या पियर सोप ले सकते हैं। Then हमें चाहिए हाइड्रोजन पेरोक्साइड ट्वेंटी वॉल्यूम। उसके बाद हमें चाहिए रोज़ वाटर, आप रोज़ वाटर ले सकते हैं। Then आपको चाहिए मॉइस्चराइज़र, आप जो भी मॉइस्चराइज़र यूज़ करते हैं अपनी स्किन पर आप उसको ले सकते हैं। Then आपको चाहिए एक बाउल, ब्रश एंड स्पैचुला। उसके बाद आपको एक ग्रेटर चाहिए जिसका इस्तेमाल आप सोप को ग्रेट करने में करेंगे। Then आपको चाहिए एस पी एफ। आफ्टर अपना प्रोसीजर हमें एस पी एफ अप्लाई करना होगा। Then आप एक स्मॉल हैंकी ले लेंगे क्लीनिंग के लिए, आप कॉटन भी ले सकते हैं और एक बड़ा टॉवल लेंगे आप ड्रैपिंग के लिए। उसके बाद आपको पानी लेना है एक बाउल में क्लीनिंग के लिए। Then उसके बाद आपको ग्लिसरीन लेना है। ग्लिसरीन हम एक्सेसिव ड्राई स्किन होगी हम उसके लिए ग्लिसरीन का यूज़ करते हैं। तो ये मैंने ग्रेटर ले लिया है, मैं इसमें अपने सोप को ग्रेट कर लूँगी। आपको जो ग्रेटर में बड़ी वाली साइड होती है उस साइड से आपको अपने सोप को ग्रेट कर लेना है। आप इस तरीके से पूरे सोप को ग्रेट करके आप कंटेनर में फिल करके रख सकते हैं और जब भी आपको नीड हो आप फटाफट से उसका यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं इस तरीके से पूरा सोप ग्रेट कर लूँगी और इसे एक कंटेनर में फिल करके रख लूँगी। तो इस तरीके से आप अपने सारे सामान को एक ट्रॉली पे सेट करके रख लेंगे। अगर आप घर पर कर रहे हैं तो भी आपको सारे सामान को एक जगह रख लेना चाहिए। अगर आप पार्लर्स में कर रहे हैं तो आपको पार्लर में तो एक ट्रॉली पे सारे सामान को सेट करके रखना ही चाहिए क्योंकि उतना टाइम नहीं होता। आप अगर आपका सारा सामान इस तरीके से पहले ही ट्रॉली पे सेट होता है तो आपका बहुत सारा टाइम सेव हो जाता है, आपको इधर उधर जाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। जो मैंने सारा सामान आपको दिखाया था अभी मैंने वो सब रख लिया। ये मैंने वेट कॉटन ले लिया है थोड़ा सा क्लीनिंग के लिए, बिफोर क्लीनिंग के लिए। इस तरीके से आप सारे सामान को अपने सेट कर लीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपना प्रोसीजर। तो मैंने ये बाउल ले ली है, स्पैचुला ले लिया। आपको इस तरीके का बाउल ले लेना है या फिर आप कोई प्लास्टिक का बाउल भी ले सकते हैं, बट आपको कोई मेटल का बाउल नहीं लेना है। इस तरीके से जो सोप आपने ग्रेट करके रखा हुआ है, आप टू स्पैचुला सोप ले लेंगे बाउल में। आपके पास स्पैचुला नहीं है तो आप दो चम्मच सोप ले लेंगे, इतना इनफ होगा। दोनों हैंड्स के लिए आपका इतना काफ़ी है। ये इतना सा ही सोप में आपका पूरा ये बाउल फिल हो जाएगा। उसके बाद मैं इसमें दो ढक्कन एच टू ओ टू के मिक्स करूँगी। दो ढक्कन मैं इसमें H two O two mix करूँगी और उसे डिप करके पाँच मिनट के लिए छोड़ दूँगी। अगर आपको लगे कि आपका सोप बहुत ज़्यादा ड्राई है, डिप नहीं हुआ है अच्छे से, तो आप थोड़ा सा वाटर डाल सकते हैं। और किसी की बहुत ज़्यादा एक्सेसिव ड्राई स्किन है बहुत ज़्यादा, तो आप उसमें ग्लिसरीन की कुछ बूंदें मिला सकते हैं, ग्लिसरीन एंड रोज़ वाटर की, तो वो अच्छा होगा। मेरे मैं जिनके कर रही हूँ उनकी ड्राई स्किन नहीं है बहुत ज़्यादा, तो मैं ग्लिसरीन का यूज़ नहीं कर रही हूँ क्योंकि मेरा सोप ही ग्लिसरीन बेस है, तो उतना ही काफ़ी है। इसको इस तरीके से आप अच्छे से डिप करके इसको पाँच मिनट के लिए आपको छोड़ देना है। फिर हम इसमें अपना फॉर्म बनाएंगे। देखिए मैं इस तरीके से डिप करके इसे पाँच मिनट के लिए छोड़ दूंगी। पाँच मिनट हो गए हैं। अब हम ब्रश की हेल्प से इसमें फॉर्म क्रिएट करेंगे। इस तरीके से आपको एक ही डायरेक्शन में इसे घुमाते जाना है, एक ही डायरेक्शन में मिक्स करना है, कभी इधर कभी उधर नहीं करना। आप एक ही डायरेक्शन में इसे मिक्स करते जाइए। बहुत अच्छे से आपको मिक्स करना है जब तक ये क्रीमी टेक्सचर ना हो जाए। ये फॉर्म बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर का हो जाएगा तब तक आपको इसको मिक्स करना है। आपको पाँच मिनट लग सकते हैं इसे मिक्स करने में। देखिए बनता जा रहा है, ये पूरा बाउल आपका फिल हो जाएगा। आपको बीच बीच में लग रहा है कि ड्राई हो रहा है तो थोड़ा सा वाटर मिक्स कर लीजिए, तो ये बहुत अच्छे से क्रीमी फॉर्म में आपको इसे बना लेना है। ये देखिए मैंने हल्का सा वाटर मिला लिया है। उसके बाद मैं फिर इसको मिलाऊंगी। ये देखिए बिल्कुल क्रीमी फॉर्म बन गया ये मेरा। इस तरीके से आपको बना लेना है, कोई साबुन का इसमें टुकड़ा नहीं रहना चाहिए, बिल्कुल क्रीमी टेक्सचर इस तरीके से आपको बनना चाहिए, स्मूथ बनना चाहिए एकदम से। ये देखिए पूरा बाउल फिल हो गया है। दो स्पैचुला सोप लिया था हमने, उसी में ये पूरा बाउल फिल हो गया। आपको ब्रश की हेल्प से अच्छे से बस इसको मिलाते जाना है और इस तरीके से आपको लेदर क्रिएट करना है। तो ये हमारा बिल्कुल परफेक्ट है अप्लाई करने के लिए। अब हम अप्लाई करना स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों आपको सबसे पहले इस तरीके से एक बड़ा जो टॉवल लिया था आपने ऐसे ड्रैप कर देंगे उनके लेग्स पर, ताकि कोई भी कुछ भी प्रोडक्ट गिरे तो उनके कपड़े ख़राब ना हो। तो आपको पहले टॉवल से ड्रैपिंग कर देनी है। देन आपको वेट कॉटन लेना है, उससे पूरे हैंड्स को अच्छे से क्लीन कर देना है ताकि उनके हाथ पर कुछ भी डस्ट वगैरह है तो वो हट जाए। अच्छे से आपको कॉटन से क्लीन कर देना है। आप हैंकी से भी क्लीन कर सकते हैं, गीले हैंकी को लेकर आपको पूरे हैंड्स को अच्छे से क्लीन कर देना है। उसके बाद हमें अपना प्रोडक्ट जो हमने फॉर्म बनाया था उसको लगाना स्टार्ट करेंगे। आपको रिस्ट पर इस तरीके से एक गाइडलाइन बना लेनी है, एक आप नीचे इस तरीके से एक गाइडलाइन बना बना लेंगे और आप एक ऊपर हैंड्स पर गाइडलाइन बना लेंगे जहाँ से भी आपको लगानी स्टार्ट करनी है। तो उससे लगाना बहुत इजी हो जाता है। आपको फिर पूरे हैंड्स पर इस तरीके से लगा देना है। आपको जो इसका ब्रश है वो आपको बहुत ही सॉफ्ट हैंड से चलाना है, बहुत ही लाइट प्रेशर के साथ। अगर आप उसे प्रेशर के साथ चलाएंगे, ब्रश जो ब्रिसल्स हैं ब्रश के वो स्किन पर टच होंगे तो आपका फॉर्म आपके ब्रश के साथ वापस आ जाएगा, वो अच्छे से स्किन पर लग नहीं पाएगा। तो आपको ध्यान रखना है कि आपको बहुत ही सॉफ्ट हैंड से प्यार से इसको लगाना है, बहुत ही लाइट हैंड से। जो फॉर्म है आपका वो अच्छे से लगना चाहिए। आपको इसे थोड़ा मोटा मोटा लगाना है, पतला नहीं लगाना बहुत ज़्यादा, थोड़ा मोटा मोटा लगाना है। बहुत लाइट हैंड से लगाएंगे तो ये बहुत ईजीली आपके पूरे हैंड्स पर लग जाएगा। तो इसी तरीके से आपको इसे पूरे हैंड्स पर लगा देना है। दोस्तों ये सुपरफिशियल जो tanning हो जाती है आपको आपके हैंड्स पर, लेग्स के पंजों पर, तो उसे बहुत अच्छे से रिमूव करती है ये। आप इसे ऑल टाइप्स ऑफ स्किन पर कर सकते हैं। ये बॉडी ब्लीच होती है, बस आपको इसे फेस पर नहीं करना है। आपको लैदर ब्लीच है वो आप हैंड्स पर, लेग्स पर कर सकते हैं, बैक ऑफ द नेक कर सकते हैं, लेकिन आपको फेस पर नहीं करना है। इसी तरीके से हम रिस्ट पर भी लगा लेंगे, हाथ पूरे हाथ पर आप अच्छे से अप्लाई कर देंगे। बस आपको इसे नेल्स पर नहीं लगाना है, नेल्स को छोड़ देना है। नेल्स को छोड़ते हुए आपको इसे पूरे हैंड्स पर अप्लाई कर देना है। आप इसे वन वीक के गैप के साथ कर सकते हैं। तीन से चार सिटिंग में ही आपकी सारी tanning बहुत अच्छे से रिमूव हो जाती है। देखिए मैंने दोनों हैंड्स पे अच्छे से अप्लाई कर ली है। अब इसे मैं टेन टू फिफ्टीन मिनट्स के लिए छोड़ दूंगी इसी तरीके से। देखिए दस से पंद्रह मिनट हो चुके हैं। अब मैं इसे अप, इसे रिमूव करने के लिए अपने स्पैचुला की हेल्प से पहले जो एक्सेस एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है उसे मैं इस तरीके से अपने बाउल में रिमूव कर लूँगी, जिससे मुझे क्लीनिंग करने में बहुत आसानी हो जाएगी। मैंने क्लीनिंग कर ली है। उसके बाद मैं अपने हैंड्स को पर थोड़ा सा पानी लेके इस तरीके से पूरे हैंड्स पर अच्छे से इमल्सीफाई कर दूंगी। जो भी बचा हुआ प्रोडक्ट है उसे अच्छे से इमल्सीफाई कर दूंगी। उसके बाद मैं एक वेट टॉवल या कॉटन लेकर अच्छे से पूरे हैंड्स को क्लीन कर दूंगी। तो बहुत अच्छे से ये क्लीनिंग हो जाती है और बहुत आसानी से क्लीन हो जाता है। उतना सारा प्रोडक्ट हम हैंड से निकालेंगे तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है निकालने में, तो आप पहले स्पैचुला से हटा लीजिए, उसके बाद इस तरीके से क्लीन कर दीजिए। इस तरीके से कॉटन के हैंकी को लेकर आप या फिर कॉटन से भी रिमूव कर सकते हैं। तीन से चार बार में आप अच्छे से हैंड्स को क्लीन कर दीजिए। बस हैंड्स आपके सॉरी सोप आपके हैंड्स पे रहना नहीं चाहिए, बहुत अच्छे से क्लीन हो जाना चाहिए। दोस्तों बहुत अच्छा तरीका है ये tanning को रिमूव करने का और आप इसे घर पर भी बहुत आसानी से कर सकते हैं। कुछ खर्चा नहीं लगता इसमें। आपको एक सोप लेना है और आप एच टू ओ टू ले सकते हैं। दो चीज़ें आप मिक्स करके बहुत अच्छे से आप इसे कर सकते हैं और अपनी सारी tanning को अच्छे से रिमूव कर सकते हैं। देखिए मैंने क्लीन कर लिया है पूरा हैंड।
Then अब मैं इस पे हैंड्स पर बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़र लगाना है। आपको मॉइस्चराइज़ करना बहुत ज़रूरी है। लेदर ब्लीच करने के बाद आपको अच्छे से मॉइस्चराइज़ करना है अपने हैंड्स को। Then उसके बाद आपको एसपीएफ भी अप्लाई करना है। आपको एसपीएफ लगाना है। मैं इस तरीके से एसपीएफ लगा दूंगी। एसपीएफ को आपको अच्छे से मलना नहीं है, बस थोड़ा सा लेकर उसे अप्लाई कर देना है। एक लेयर उसकी लगा देनी है पूरे हैंड्स पर। देखिए मैं इस तरीके से लगा देती हूँ। आप देख सकते हैं कि इनके हाथ पर कितनी ज़्यादा tanning थी, बट एक ही सिटिंग में काफ़ी हद तक इनके हाथों की tanning जो है रिमूव हुई है। तो ये बहुत अच्छा तरीका है tanning को रिमूव करने का। आप बहुत आसानी से घर पर कर सकते हैं। दोस्तों इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। आप किसी भी स्किन टाइप पर इसे आसानी से कर सकते हैं। तीन से चार बार में ही पूरे हाथों की अच्छे से सारी tanning निकल जाती है। तो आप इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। बस आपको इतना ध्यान रखना है कि आपको लैदर ब्लीच को अपने नेल्स पर अप्लाई नहीं करना है और अपने फेस पर लैदर ब्लीच को नहीं करना है, क्योंकि ये हमारी बॉडी ब्लीच होती है। हम बॉडी के किसी भी पार्ट पर इसे आसानी से कर सकते हैं जहाँ हमें tanning है, बट आपको फेस पर नहीं करना है और नेल्स पर अप्लाई नहीं करना है। तो आज का वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और पास ही बने बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए ताकि आपको मेरे आने वाली सारी वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप आसानी से मेरी सारी वीडियोस को देख पाएँ, क्योंकि आपको इस चैनल पर स्किन, मेकअप एंड हेयर से रिलेटेड वीडियोस मिलते रहेंगे। तो दोस्तों चलिए जल्दी ही मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक ख्याल रखिए अपना और अपनों का और यूं ही प्यार बांटते रहिए। Take care, bye bye.